नमस्ते मैं हूँ देव दृष्टी कुन प्रोडक्शन से और आपका मुजिक इंस्ट्रक्टर आज हम बात करेंगे एडिसन के बारे में ये आपके सामने जो वियस्टी खुला हुआ है और देखेंगे इसके कुछ कूल फीचर्स इसका पहला फीचर आप अल्रेडी देख चुके हैं नॉइस रिमूवल वाले लेक्चर में अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो आप सीरीज में जाके चेक कर सकते हैं यहाँ मेरे सामने है एक आडियो क्लिप फीमेल वोकलिस्ट की है आईए सुनते हैं नाइस तो आईए देखते हैं एडिसन से हम इसके साथ क्या कर सकते हैं सबसे पहले आप देखेंगे मेरा हाथ यहाँ पर जा रहा है माउस और जैसे ही लेफ्ट टॉप पे आया यह जो पॉइंटर है मेरे माउस का यह हाथ में कनवर्ट होयाता है इस पे क्लिक किया बहुत सारी ओप्शन्स हैं मैं यहाँ जा रहा हूँ एडिट सेंपल इस पे किया क्लिक और एडिसन के अंदर वो ही सेंपल आ गया तो सबसे पहले मैं क्या करने वाला हूँ यह टूल बना हुआ है आप देख रहे हैं इसके उपर मैं क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं जाता हूँ रिवर्स मैंने वो आडियो रिवर्स कर दी है यह मैं सेलेक्ट करके रिमूव कर देता हूँ डिलीट का बटन थोड़ा और रटाया ठीक है सुनते हैं इस चैनल के अंदर यह है आडियो अब मैं क्या करने वाला हूँ एक रिवर्स एड करूँगा सुनके देखते है अब मैंने क्या किया एक और एडिसन लोगा सेम चैनल के अंदर और दोनो एडिसन मैंने आमने सामने रख दी है अब बहुत ही सिम्पल चीज़ है ध्यान से देखिएगा मैं क्या करने वाला हूँ एक को करूँगा record और दूसरे को करूँगा play record play stop ठीक है वो record हो गई जो इधर play हुआ था वो इधर record हो गया with reverb क्योंकि मैंने बीच में reverb add कर दी थी अब मैं क्या करने वाला हूँ वापिस से इस tool वाले icon के उपर गया इस पर click किया और वापिस से मैंने कर दिया reverse वो वापिस उल्टा हो गया है अब देख रहे हैं cool feature हो गया है अब मैं क्या करने वाला हूँ ये मेरी drag and drop की option है इस पर मैंने click किया पकड़ के रखा हुआ है ये मेरे हाथ में आ गया है जहां मैंने छोड़ा वहाँ पर आ गया पूरा zoom करूंगा और audio को एक दूसरे से match करूंगा ये match कर दी है और यहां से मैंने इसे काटा और right click से कर दिया remove आईए सुनते हैं क्या effect बना है तो आप देख रहे हैं क्या cool चीज़ बनी है अब हम देखेंगे Edison का दूसरा cool feature ये मैंने उड़ा दिया यहां जाता हूँ किसी और नमबर में गए चैनल में और यहां पर mixing channel में गए और यहां पर मैंने जाके लिया है फिर से एक Edison drums में जाते हैं kicks में जाते हैं कोई एक किक लेंगे चलिए किक ली drag and drop Edison के अंदर ठीक है right अब बिल्कुल आखरी में मैंने थोड़ा सा पकड़ के select किया और क्या कर रहा हूँ मैं ctrl c ctrl v आप देख रहे हैं थोड़ा सा वहाँ पे paste हो गया है वो खाली सी जगा मैं ctrl v v v v v दबाता जा रहा हूँ और वो जगा बनती जा रही है आप देख रहे हैं मैं क्या करूँगा ctrl v दबाके ही रखूँगा काफी खाली जगा बन गई है इसे मैंने select किया ctrl c ctrl v ctrl v अब बहुत जादा जगा मैंने यहाँ पे बना दी है खाली ओके अब मैं क्या करने वाला हूँ यह है मेरी kick राइट और आगे है खाली जगा इस खाली जगा को मैं कर रहा हूँ select simple मेरे mouse के left click से और ध्यान दीजिए यहाँ पर लिखा है run अगर आप hint panel में जाते हैं आप वहाँ पढ़ेंगे वाली खा है run script इसमें मैंने किया click बहुत स सामने है यह option मैं क्या करने वाला हूँ एक sub base create करूँगा जिसकी frequency lower side होगी obviously रखते हैं 50-55 hertz 45 hertz रखते हैं चलिए phase हम नहीं छेड़ रहे है phase क्या है वो हम आगे जाके पढ़ेंगे volume किक का volume अगर हम 1 लेके चलें तो इसे थोड़ा सम कम रखते हैं 1 से चलिए 0.8 something कुछ कर दिया है run जैसी मैंने run पे click किया आप देख रहे हैं यहाँ पर एक sign wave आगी है इसे सुनते है ठीक है एक sub बन गई है अब मैं क्या करने वाला हूँ इसे मैंने किया यहाँ से zoom double click किया selection हट गई अब मैं देख रहा हूँ यह बिल्कुल ध्यान से देखने वाली चीज़ है जूम किया crest, trough, crest, trough यहाँ से यहाँ मैं कर दूँगा select करके delete इसे और zoom करेंगे scroll करके आप देख रहे हैं मैं actually मैं क्या चाहता हूँ मेरी kick और जो मैंने sub बनाई है वो आपस में बिल्कुल match हो जाए एकदम sign wave perfect बन जाए ताकि बीच में click कि sound ना आए यह थोड़ा और select किया delete थोड़ा और select किया, delete यह थोड़ा अभी भी यहाँ पर है इसे भी select किया, delete अब सुनते हैं क्या चीज़ बनी है, stop किया अगर आपके speakers के साथ कोई subwoofer लगा हुआ है या फिर headphone की अची bass है आप सुन सकते हैं यह एक sub kick बन गई है, पहले kick कैसी थी? और अब कैसी बन गई है? लेकिन आप देख रहे हैं यहाँ पर जाके click की sound देता है वो तुक, तो इस तुक को क्या करेंगे हैं? थोड़ा सा मैंने end वाला select किया, वापिस यहाँ click किया और मैंने कर दिया fade out वो fade out हो गई है, double click, selection हटी, stop, अब सुनते हैं नाइस, drag and drop, पकड़ा, यहाँ जाके मैंने छोड़ दिया है, zoom करेंगे तो आप देख रहे हैं, sub kick, आप किसी भी kick के साथ इसे merge कर सकते हैं, अपनी taste के हिसाब से 50 Hz, 60 Hz कुछ भी कर सकते हैं और एक और चीज भी कर सकते हैं, दूसरा feature, जैसे मैं क्या करने वाला हूँ, वापिस यह आखरी खाली जगा, इसको मैंने किया select, control C, copy, paste, control V मैं दबा के रख रहा हूँ, लगातार, यह चीज, यह फिलहाल जो मैं आपको बताने वाला हूँ, यह music production में, I don't know कि यह काम की चीज होगी या नहीं, लेकिन sound design में काम की जरूर होती है, कैसे मैंने इतना से area select किया, run पर click किया, generation, वापिस मैं sign generate कर रहा हूँ, और मैं यहाँ पर frequency, जो 20 से 20,000 Hz आपको मालूमी है, जो audible होती है, मैं यहाँ पर रखने वाला हूँ, 8,000 ट्राय करते हैं, अब यहाँ पर एक आपको दिख रहा है, एक sign wave बन गई है, अगर मैं zoom करके आपको दिखाऊंगा, तो य यह एक sign बनी है, जो लोग headphone पर सुन रहे हैं, मैं पहले ही आपको बता दूँ, volume कम कर लो, क्योंकि यह आपको कान में परिशान कर सकता है, यह मैंने actually क्या चीज़ बनाई है, volume कम करके सुनिये, मैं play करने वाला हूँ, जिनों ने volume कम नहीं किया था, उनको मैं sorry बोलूँगा, क्योंकि obviously कान के परते हिलाने वाली यह चीज़ है, यह कब हमें काम आता है, जब कोई serial या movie के background scoring में हमें दिखाते हैं कि bomb फट रहा है, या कोई ऐसा scene है कि hero ने villain को चांटा मारा और कान में की sound आ रही है, तब इस त particular frequency जो आपको चाहिए, अगर आप सब base चाते हैं, अच्छी baseline बनाना चाते हैं, 808 बनाना चाते हैं, जैसे यह एक हमने 808 यहाँ पर बनाई थी, तो आप 50 Hz, 60, 70, 40 Hz यह ले सकते हैं, अगर आप इस तरह की बनाना चाते हैं, तो 6000, 7000, 8000 वो आपके taste के उपर depend करता है, अब ह यहाँ रखा, ठीक है, यहाँ क्लिक किया, edit sample, आपके सामने sample आ गया है, मैंने सिर्फ इतना सा select किया है बीच में से, और यह उठा के यहाँ रख दिया, आप देख रहे हैं, यह section मेरे पास आ गया है, right click, piano roll, आप देख रहे हैं, आप क्या चीज बन गई है यहाँ पर, आपने DJ SNAI के बहुत सारे गाने सुने होंगे, आज कल यह चीज बहुत चल रही है, एक vocal को लेकि उससे chop कर दिया जाता है, और उपर निचे pitch किया जाता है, यह इस तरह से किया जाता है, अगर आपको नहीं पता मैं फिर से बता देता हूँ, यह रिमूव, यह भी रिमूव, कोई और vocal लेते हैं, यह हमने लिया, ओके, यहाँ किया click, यहाँ किया edit sample, कुछ भी जो आप काटना चाहें, ओके, यह सारा किया, select, delete, यह भी कर दिया, delete, यह पकड़ा, यहाँ ले आए, इसका नाम क्या है, VOC push push it hash 2, VOC push it hash 2, ठीक है, pattern change किया, right click, piano roll, C5 paste की original sound होगी, तो आप देख रहे हैं, एडिसन के साथ आप कितना कुछ कर सकते हैं, आप उससे noise remove कर सकते हैं, reverse, reverb जैसे effect दाल सकते हैं, फिर हम 808 बनाते हैं, 808 trap sound होगई, या hip hop होगई, जिसमें bass आ रही है, kick के साथ वो चीज बना सकते हैं, इस तरह की हम soundें बना सकते हैं, यह देखिए डबल क्लिक, control A, पेच उपर ले गया, इस तरह के effects बन सकते हैं, तो आप एडिसन के साथ और भी बहुत कुछ कर सकते हैं, अगर आप यहाँ पर record का button दबाते हैं, तो यह बहुत सरी options पूछता हैं, मैं हमिशा prefer करता हूँ everything, लेकिन अगर आप चाहते हैं, कि जो भी आप record क अगर हैं, उसे एडिसन के अंदर आप edit भी करना चाहते हैं, तो आप audio into Edison audio editor recorder इस पे click करेंगे, तो वो एडिसन के अंदर record होनी शुरू हो जाएगी, production जा इस पूरे course के regarding कोई भी आपकी query हो, आप मुझे message कर सकते हैं, यह मेरा youtube channel है youtube.com slash devmusic, आप इसे subscribe कर सकते हैं, मेरा facebook page facebook dot com slash devnextlevel, आप मुझे message कर सकते हैं, मैं कोशिश करता हूँ, 24 घंटे में सबका reply करूँ, और यह है मेरा soundcloud dot com slash devnextlevel, यहाँ भी आप मुझे follow कर सकते हैं, और मेरी sound सुन सकते हैं, तो यह थे Edison के कुछ cool feature, मिलते हैं अगले lecture में, तब तक के लिए देव दृष्टिकोन productions, signing out, Namaste!